बारत में चल रहा है किसी हाई कोट एडिस्टी कोट में किसी केस की जनकरी हम बड़े आराम से इकोट सर्विसेज आप दो निकाल सकते हैं सबसे पहले इकोट सर्विसेज का आप डाउनलोड कर लिजी अपने मोबाइल में और आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा अब आईए देखते हैं कि इसमें हम कोई केस कैसे निकाल सकते हैं बड़े आराम से पहले तो ये एक CNR का आप्शन है अगर CNR नमबर हमारे पास है तो हम यहाँ डाल कर बड़े आराम से निकाल सकते हैं ये सोलर डिजिट का एक अलफा निमरिक नमबर होता है जो आजकल हर केस को दिया गया है और वो समन पे आता है या केस की जनकरी जब भी आप कहीं देखेंगे तो वो मिल जाएगा दूसरा अप्शन है QR Code आप QR Code समन पे होता है या आपके पास सेव है तो उसको स्कैन करे और आप उस केस को बड़े आराम से फिल्टर करके आपके सामने आ जाएगा जादा तर ऐसा होता है कि ये दोनों जानकरी हमारे पास पहली बार नहीं होती तो हमें अब देखना है कि हम इस एप के द्वारा नाम से या किसी नंबर से हम सबसे पहले केस कैसे निकाल पाएंगे हमारे पास दो आप्शन होते हैं यहां पर हम डिस्टिक कोट चुने या हाई कोट चुने उसके बाद ही हम आगे बढ़ सकते हैं हमने यहां डिस्टिक कोट चुन लिया जैसी हम आगे बढ़ेंगे तो हमको स्टेट चुनना पड़ेगा उसके बाद हमको केस स्टेटस चुन मिलता है या नहीं मिलता है तो हमें court complex select करना होगा हमने यह court complex select कर लिया random कर लिया कुछ भी कोई number हम डाल कर चेक कर लेंगे देखते हैं कि क्या case मिलता है या नहीं मिलता है अब हमको यहां पर case type डालना है तो चुकि हमें cultural use of civil court है तो यहां पर civil suit डलते है तो हम को हम कोई City फोटे हम यहां पर original suit यक डाल लेते है चुकि यह seemed court है तो यहांwerk पर case number डालना है तो हम कोई भी number डाल देते हैं वन उट न दोड़ते हैं उसके बाद हम और यह a दालना है, तो हम two zero two one डाल देते हैं. उसके बाद हम इसको क्लिक करते हैं go को, तो देखे एक case खिलकर आ गया हमारे सामने यह, यह एक case खुलकर आ गया, अब हम इसहँ क्लिक करके आगे हम इस case की पूरिञ्डकरी निकाल सकते हमने इहाँ पर क्लिक किया, यहाँ पर क्लिक करते ही यह case number आ गया और party name आ गया, यह case number है और यह party name है, तो इस तरह से हम इस case number और party name हमारे पास आ गया तो हम यह अपने पास रख लेंगे और जब चाहें इस case को जैसे भी चाहें हम ढूंड सकते हैं, अब हम यहाँ पर जो यह link है इसको क्लिक कर देते हैं इसको क्लिक करने के बाद यह case history का page खुल यहाँ पर court का नाम है, फिर यह case type है, जो हमने डाला था, original suit है, filing number यहाँ आ गया, filing date यहाँ आ गयी, यह 18 January को फाइल हुआ, registration number यहाँ आ गया, registration date आ गयी, cnr number आ गया, जैसा मैंने पहले बताया था, यह cnr number है, इस case का हम अपने प first date of hearing, इस case की, 19 February हुई थी, next date इसकी, 26 July है, stage of case क्या है, summons के लिए लगा हुआ है, court number है, judge यहाँ पर है, यह judge यहाँ आ गया, judge का, court का नाम आ गया, अब हमको यहाँ पर qr code मिल जाता है, जो मैंने पहले बताया था, qr code आपने पास रख लीजे, जब चाहे, आप में डाल क कर देख सकते हैं, बाकी जनकारी, petitioner and advocate, यहाँ मिल जाती है, respondent and advocate, यहाँ मिल जाता है, और किस act का case है, वो यहाँ मिल जाता है, उसके बाद सबसे नीचे हमको history of case hearing, यहाँ मिल जाती है, हम इसको click करके, पूरे case की history, क्या के order pass हुए है, वो देख सकते हैं, आइए इसको कर करके देख से, 19 फरवरी को यह case लगा था, तो इसका daily status आ गया, सारी detail यहाँ पर मिल गई, और यह date of hearing आ गई, उसके बाद यह इस पर short order है, as per orders of honorable court, court due to lockdown, case reposted to such and such date, nature of purpose summons है, our next date 6th of May है, तो इस तरह से हमको इस case में 19 फरवरी को क्या order pass हुआ था, वो पता लगी, अब 6 म हुआ था, यह हमने click किया, तो हम यहाँ से, हम यहाँ पर फिर से आगे, अब यह daily status 6 माई का है, 6 माई को क्या हुआ था, same order हुआ है, चुकि अभी lockdown चल रहा है, और इसमें next date 26 जुलाई की लग गई, तो इस तरह से बड़े आराम से इस case को randomly हमने, सिरफ मैंने civil suit number, original civil suit number 12 डा और वहाँ पर randomly search कर लिया, अगर आपको ऐसे ही कोई search करना word search, तो यही रास्ता लेना होगा, आपको सबसे पहले state select करना होगा, state के बाद जिला select करना होगा, इतनी जानकरी सब के पास होती है, अगर नहीं है, तो आपको थोड़ी मेहनत करनी होगी, और उस जिले में उस court को select करना होगा, एक जिले में कई तरह की court होती है, तो आपको, अगर आपको कोई कहता है कि criminal case डाला है, तो आपको criminal court में जाना पड़ेगा, वहाँ search करना पड़ेगा, अगर कोई कहता है civil suit डाला है, civil case डाला है, appeal डाली है, तो appeal court में जाना पड़ेगा, इस तरह से आप बड़ bench चुननी होगी तो अभी चुकि ममताब एनरजी का case कलकता का काफी news में चल रहा है तो आईए हम उसको ढूंड के देखते हैं मुझे सरफ ममताब एनरजी नाम पता है तो आईए ढूंड के देखते हैं उस नाम से कोई case मिलता है या नहीं मिलता है हाई कोट में हमने कलकता हाई कोट चुन लिया यहां पर उसके बाद प्रिंसिपल बेंच यहां चुन लिया अब हम पार्टी नेम में ममताब एनरजी डाल कर देखेंगे कि वह case हमें ममताब energy के नाम से कोई केस इस साल में डला हुआ मिलता है याल नहीं अगर मिलता है तो वो कभ डाला गया क्या filing नुमबर उसका क्या नमबर है उसका cnr नंबर क्या है और उस पे क्या क्या ओर्डर हुए है उसको हम बड ajudन से च armored सकते आई यह को करके देख टे Liam अब हमने यहां पर, पार्टी जनेम में ममता बेनरजी का नाम यहां डाल दिया है, और रेजिस्टेशन येर हमने 2021 डाल दिया है, पेंडिंग या डिस्पोस्ट हमें नहीं पता तो हमने बोथ डाल दिया, अब हम गो को क्लिक करेंगे, तो ऐसा कोई case है या नहीं है वो हमको filter करके आ जाएगा यह simple word search होता है अगर होगा तो जरूर मिलेगा अब देखे एक total number of cases जो scan होकर आया है वो एक हमारे सामने आ गया इसको हम click करेंगे तो हमें पता लगेगा कि यह कौन सा case है इसका क्या नाम हमने इसको click किया तो यहां हमे ममता बैनरजी वरसे स्टेट ओ वेस्ट बेंगाल और अधर्स आ गया और यह इस case का number मिल गया तो यह हमें दिखाई दे गया कि ममता बैनरजी का यह case है अब हम इस order पर click करके यहां पर click करके इसके बाकी details देख सकते हैं आईए देखते हैं वहां click करने के बाद हम case history के page पर मिल गया filing date क्या है यह मिल गया registration number मिल गया registration date मिल गयी cnr number मिल गया यह cnr number आप अपने पास रख सकते हैं जब भी इस case को ढूणना हो तो यह डाल कर आप इसको देख सकते हैं first date of hearing इसकी 18 January को थी decision date है 4th of February case status क्या है case disposed है nature disposal क्या है contested disposed quorum है bench type है judicial branch है आगे जनकरी है नीचे हम जाते हैं तो यह qr code यहां मिलता है petitioner and advocate यहां मिलता है respondent and advocate यहां मिलता है किस act का case है, यहां मिलता है category detail, यहां मिलती है, interim order कोई है तो कैसा है, वो यहां मिलता है, final order है, तो वो क्या है, ऐसा मिलता है यहां पर, और objection details है, तो इसमें से हमारे काम की यह दो है, interim order और final order, आईए हम इनको निकाल कर देखते हैं, यह हमने interim order को click किया, तो यह order आया, यह 21 ज की order sheet है, इसको order sheet बोलते हैं, यह 21 जनुरी का court number 13 में, serial number 44 पर यह case लगा था, यह इसका written number है, ममताव एनर्जी वरसे स्टेट अबेरस्ट बंगल, WPA number 312 of 2021 है यह, और उसके बाद, यहां पर for petitioner, lawyer का नाम है, और यह order पास हुआ है, on the prayer made on behalf of the petitioner, let the matter be listed on February 2, 2021, यहां जश entry order जो 21 जनुरी को पास हुआ, वो देख लिए, इस तरह हम यहां click करके final order दे सकते हैं, और हमें पूरे case की जनकारी यहां से मिल जाएगी, तो इस तरह से हम district court का भी और high court का भी search बड़े आराम से कर सकते हैं, तो इस तरह से हम district court या high court के option को चुन कर, और case का number अगर हमारे पास है, तो case number wise हम यहां से सर्च कर सकते हैं, नहीं है, तो party's name जो भी नाम है, यह दो चीजें सबसे ज़्यादा उपलब्द होती हैं, तो यह आप इसके तो party name डाल कर सर्च कर सकते हैं, आपको सबसे पहले यहां पर state का नाम लेना होगा, फिर district का court चुनना पड़ेगा, अ इस जगे पर हम क्लिक करेंगे, तो इसका drop down menu खुलेगा, और उसमें बहुत सारे feature होते हैं, जो कि इस पूरे app को बहुत अच्छे से हमें इस्तिमाल करने में काम आते हैं, आइए हम यह कर के देखते हैं, अब यह menu के बाद खुल गया है, तो आप देखें, यहां पर हमें सा सारे feature मिल रहे हैं, इसमें जो CNR number, case, status, cause list, my cases, जो main menu में थे, वो यहां मिल रहे हैं, उसके अलावा यहां पर एक additional feature, import, export का मिलता है, यह filing में परियोग होता है, import का मतलब कोई order आप download करें, export का मतलब कोई order आप upload करें, यह configure हैं, इसमें आप high quote या district code कौन सा चुनना चाह र सकते हैं, यह NJDG का वेब साइट है, आप यहां क्लिक करेंगे, तो National Judicial Grade में चले जाएंगे, वो अलग website है, वहां पे सारी जनकरी आपको मिल जाएगी, यह e-filing का status, यह e-filing का icon है, इस e-filing के लिए आप इसको प्रयोग करेंगे, इसके लिए पहले आपको एक ID बनानी प आपको ले जाएगा, वहां पर आप सारे Act, Rules, Regulations और Notifications सारे वहां पर आपको मिल सकते हैं, आप उनको डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, वो सारा Compilation वहां पर है, यह Forms for Advocates है, जितने Forms Advocates यूज करते हैं, ज्यादा तर वो यहां मिल जाएंगे, डाउनलोड करके, आप कस्टमाइज करके, अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं, यह Virtual Code का Link है, जितनी भी Codes Virtual हैं, ज्यादा तर चलान की Codes अभी Virtual हैं हर स्टेट में, तो आप जाएंगे, वहां पर उस चलान का Number जैसे ही आप डालेंगे, तो आपकी Penalty जो भी आपकी Presence लगागे, Penalty Amount आपक होता है, कि वह Automatically आपको बता देगा आपके Case का Outcome, वहां पर कोई Hearing कुछ नहीं होती है, तो इस तरह से यह सारे बाकी नीचे के Feature अलग हैं, इस तरह से हम देखते हैं, कि यह सारे Feature हमारे काम के हैं, और बहुत कुछ हमें इसके थ्रू देखने समझने को मिल जाता है, तो हम बहुत कुछ किसी भी Case के बारे में जान सकते हैं, वो Case कहा है, उसका Number क्या है, कब कब लगा, क्या-क्या Order हुआ, वो सारी चीजे मिल जाएंगी, भारत के किसी District Court का और किसी High Court का, तो इस तरह से यह एप बहुत ही काम का है, बहुत ही कारगर है, और यह कोई भी Common Man बड़े